Welcome to channel S M S share market stalker. So guys इस वीडियो में बात करेंगे VMS Industries लिमिटेड। तो गाइस VMS को लेके पहले भी इस चैनल पे आपको रिकमेंडेशन आई थी एंड उसके बाद काफी अच्छा खासा बूम इसमें देखने को मिला। तो गाइस पूरा डिस्कशन इस वीडियो को तो करेंगे। इवन आफ्टर जो कंडीशन जो है इवन शिपिंग को लेके वो काफी खराब है। एंड ऑफ कोर्स यहाँ पर अगर बात करें VMS Industries की तो आज जो है अपर सर्किट पे लॉक हो गया था। अगर बात करें यहाँ पर जीआरएससी की, बात करें कोचिन शिपयार्ड की, तो गाइस बात करें ऑफ कोर्स एससीआई की, तो बिल्कुल बिल्कुल डंपिंग मोड में है। शेयर प्राइस जो है सबके नीचे जा रहे हैं। बट अगर बात करें VMS Industries की तो इसमें कोई ऐसा चेंज देखने को नहीं मिला है डाउनफॉल वाला, एंड अपसाइड मूव ही इसमें देखने को मिल रहा है। एंड क्या कुछ चल रहा है एग्जैक्टली, क्या इस लेवल पे बाइंग करना चाहिए या फिर इसको जो है बिल्कुल इग्नोर कर देना चाहिए, वो सब भी डिस्कशन करेंगे। सो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, तो लेटेस्ट अपडेट न्यूज मिस कर जाएंगे। तो आज की बात करें तो अपर सर्किट पे लोग था, बट जीआरएससी की बात करें, कोचिन शिपयार्ड की बात करें तो गाइस यहाँ पर जो है डंपिंग सिचुएशन आज भी जो कि बरकरार थी। एंड आज जो है पचपन रुपये पैंतालीस पैसे पर VMS Industry था जो कि लो था। एंड अगर बात करें हाई की तो छप्पन रुपये चौरानवे पैसे इसका आज का हाई है। बावन हाई की बात करें चौहत्तर रुपये पचानवे पैसे इसका बावन हाई है। लो की बात करें चौबीस रुपये अठहत्तर पैसे इसका बावन वीक लो है। मैक्सिमम की बात करें तो मैक्सिमम करीब जो है यहाँ सवा सवा सौ रुपये के आसपास का सेव हुआ करता था दो हज़ार बारह में। और अभी एट प्रेजेंट आपको ऑफ कोर्स जो कि मॉर्निंग में एक अच्छी खासी फ्लक्चुएशन देखने को मिली थी, बट उसके बाद लो हो गया था। तो गाइस सत्तावन रुपए के आसपास आपको मिल रहा है। एंड अगर बात करें इसके एनालिसिस की तो सिर्फ और सिर्फ अगर बात करें इसके एनालिसिस की तो सिर्फ बीएसई पे लिस्टेड है एंड शिप बिल्डिंग कंपनी है। आज के वॉल्यूम ट्रेड की बात करें तो करीब डेढ़ लाख के आसपास का वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। शॉर्ट एनालिसिस की बात करें तेरह स्ट्रेंथ है, तीन वीकनेस है, दो अपॉर्चुनिटीज है, एक थ्रेट है। फेस वैल्यू जो है वो है यहाँ पर दस रुपए। एंड इसके अलावा अगर बात करें इसके सेंटिमेंट की तो गाइस कम्युनिटी सेंटिमेंट हंड्रेड परसेंट इसमें बाइंग का है। एंड इसके अलावा अगर बात करें इसके इवन लेटेस्ट अपडेट की तो वो भी देखेंगे। तो ये सबसे पहले इसके फाइनेंशियल की बात कर लें तो फाइनेंशियल जो इसका वो है काफी बेहतरीन। यहाँ से यहाँ पर हर क्वार्टर में करीब तीन क्वार्टर से लगातार जो है रेवेन्यू इंक्रीज हो रहा है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी ने जून में नो प्रॉफिट नो लॉस वाली सिचुएशन जो कि क्रिएट की थी। इससे पहले प्रॉफिट कमा रही थी एक करोड़ दो करोड़, यानी कि डिक्लाइनिंग मोड ऑफ कोर्स है। एंड ईपीएस की बात करें तो यहाँ पर भी सिचुएशन डिक्लाइनिंग वाली है, बट स्टिल कंट्रोल में है। एंड अगर बात करें शेयर होल्डिंग की तो जून में प्रमोटर की होल्डिंग डिक्रीज हुई है। एंड ऑफ कोर्स यहाँ पर जो कि प्लेज भी है तिरपन परसेंट एंड एफ आई आई की होल्डिंग जीरो है, डी आई आई की होल्डिंग की बात करें जीरो है, पब्लिक की होल्डिंग इंक्रीज हुई है जून क्वार्टर में। अदर्स की बात करें तो होल्डिंग यहाँ पर जीरो है। इसके अलावा अगर बात करें इसकी पीर्स कंपनियां जो कि मजगाटोक की बात करें आज डाउन था, अगर कोचिन शिपयार्ड की बात करें डाउन था, गार्डन रिच शिपयार्ड की बात करें जीआरएसई की, तो ये भी डाउन था। तो गाइज यहाँ पर शिपिंग कंपनियों में डाउनफॉल देखने को मिला लगातार। एंड अगर बात करें इसके टोटल इक्विटी की, तो जो कि ढाई करोड़ के आसपास की इक्विटी है एंड करीब सवा तिरानवे लाख के आसपास जो है प्रमोटर प्रमोटर ग्रुप के पास है। डेढ़ करोड़ के आसपास जो है वो है पब्लिक के पास इक्विटी एंड करीब साढ़े सात हजार के आसपास इसमें number of share holders market में मौजूद है। पब्लिक में देखें तो गाइस बड़े इन्वेस्टर्स की क्या एंट्री है पब्लिक में, वो काफी बड़ा क्वेश्चन है। तो यहाँ पर जो कि इक्विटी ली हुई है, अगर बात करें दो लाख से ऊपर की, तो गाइस यहाँ पर काफी बड़ी बड़ी इक्विटी जो है लेके बैठे हुए हैं, करीब साढ़े सात लाख, छह लाख, सवा चार लाख, चार लाख, साढ़े तीन लाख, तीन लाख, पौने तीन लाख के आसपास, यानी कि बड़े बड़े इन्वेस्टर्स जो हैं इंडिविजुअली जो कि एक बड़ी इक्विटी लेके बैठे हुए हैं। एंड अगर बात करें अम्रपाली कैपिटल की बात करें तो करीब पौने छह लाख के आसपास की इक्विटी है, साढ़े तीन लाख क्यूमिन फार्मा की बात करें साढ़े तीन लाख है, ढाई लाख के आसपास जो है बाईजी पोर्टफोलियो पोर्टफोलियो प्राइवेट लिमिटेड जो है ढाई लाख के आसपास की इक्विटी है। एंड सतीश कुमार गुप्ता जो है पांच लाख के आसपास की इक्विटी लेके बैठे हुए हैं। एंड एचयूएफ की बात करें तो बारह लाख की इक्विटी है। एंड ऑफ कोर्स यहाँ पर जो कि बड़े इन्वेस्टर्स की इक्विटी काफी बड़ी, यहाँ पर जो कि करीब सत्तर लाख के आसपास की इक्विटी जो है वो बड़े इन्वेस्टर्स के पास है। इसके अलावा छोटे की बात करें तो यहाँ पर करीब साढ़े उनतालीस लाख के आसपास की इक्विटी जो है छोटे इन्वेस्टर्स के पास मौजूद है। एंड अभी एट प्रेजेंट अगर बात करें इसके लेटेस्ट अपडेट की, तो ये लेटर आया है पाँच सितंबर को, तो इसकी AGM है गाइज। ऑफ कोर्स यहाँ पर जो कि काफी कुछ जो है उसमें देखने को मिल सकता है। तीस सितंबर को इसकी AGM है एंड उसमें देखना बाकी ये है कि क्या कुछ रहने वाला है। तो गाइज ये थर्टी सेकेंड AGM जो है इवन VMS Industries जो है इवन कर रही है। तो गाइज ऑफ कोर्स उसमें अब देखना बाकी ये है कि क्या कुछ डिसीजन लिया जाएगा, वो सब जो कि काफी बड़ा क्वेश्चन है। एंड इससे पहले अगर बात करें इसके डिविडेंड हिस्ट्री की बात करें तो गाइज फर्स्ट डिविडेंड दिया है कंपनी ने 50 पैसे, इंटरिम डिविडेंड दिया है 12 जुलाई 2024 को, जो कि 50 पैसे डिविडेंड दिया है। बोनस की बात करें जीरो है, स्प्लिट की बात करें तो स्प्लिट भी जीरो है। एंड राइट इशू की बात करें तो कंपनी ने अप्रैल 2024 में राइट इशू दिया था पच्चीस रुपए प्रीमियम के हिसाब से। तो गाइज आज जो है काफी अच्छा खासा जंप आ चुका है। करीब अगर मैं इस चैनल के रिकमेंडेशन की बात करूं तो चालीस रुपए के आसपास जब इसकी वैल्यू थी उस टाइम पर रिकमेंडेशन यहाँ पर इसी चैनल पे आई थी और उसके बाद जो है दो महीने के अंदर अंदर काफी अच्छा खासा बूम देखने को मिला। उस टाइम पर बोला भी था कि गाइज यहाँ पर एक अच्छा खासा प्रॉफिट आप कमा सकते हैं। वही हुआ, एक अच्छा खासा प्रॉफिट जो कि अर्न कर चुके हैं काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स जो कि इस वीडियो को देख के गए हैं। VMS Industries के यहाँ पर जो कि इवन रिकमेंडेशन को इस चैनल पे देख के गए हैं, उन्होंने काफ़ी अच्छा खासा पैसा जो है दो से तीन महीने में कमाया है। एंड ऑफ कोर्स अब बात करते हैं क्या ये ले, ये लेवल है, ये सही है बाइंग के लिए? तो गाइस मेरे हिसाब से पचास रुपए से नीचे अगर मिले तो अब भी कोई बुराई नहीं है। लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से एक अच्छा खासा प्रॉफिट आप कमा सकते हैं, क्योंकि इसके फाइनेंशियल की बात करें तो काफी अच्छा खासा फाइनेंशियल है। एंड अगर बात करें राइट इशू दे चुकी है company, dividend first time company ने दिया है। ये काफी बिग और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज यहाँ पर जो कि VMS इंडस्ट्री ने सरप्राइजिंगली जो है एक डिविडेंड स्टार्ट किया है, यानी कि एक नया जो कि इवन कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स को एक तोहफा दिया है डिविडेंड के रूप में। So thanks for watching this, please take care, please like, comment, share, subscribe. Thank you, take care.